नमस्कार दोस्तों, PL TRICKS में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस क्लास में UPSSSC VDO RE-EXAM 2022 के लिए ई विद्या का प्रैक्टिस सेट नवा लेकर आया हूं और इस प्रैक्टिस सेट के अंतर्गत भाग थर्ड सामान्य जानकारी के 50 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। दोस्तों दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों आइए शुरू करते हैं आज के इस क्लास के क्वेश्चन नंबर 101 से। क्वेश्चन नंबर 101 है, निम्नलिखित में से किस अंतरिक्ष एजेंसी ने पृथ्वी अवलोकन उपग्रह E O S zero four का फरवरी 2022 में सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया है? तो दोस्तों आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर सेकंड हो जाएगा, ऑप्शन बी इसरो। इसरो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने एक पृथ्वी अवलोकन उपग्रह E O S zero four व दो छोटे उपग्रहों को P S L V C fifty two के द्वारा अंतरिक्ष की कक्षा में सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया। वर्ष 2022 में यह इसरो का पहला लॉन्च मिशन है। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा। और E O S zero four एक पच्चीस बारह इमेजिंग उपग्रह है, जिसे कृषि वानिकी और वृक्षारोपण, बाढ़ मानचित्रण, मिट्टी की नमी और जल विज्ञान जैसे अनुप्रयोगों के लिए मौसम की सभी स्थितियों में छवि प्रदान करने के लिए डिजाइन किया गया है। दोस्तों तो इस क्वेश्चन से के अतिरिक्त आपको इतनी सारी जानकारी आपको मिल जाती है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 102, निजी रॉकेट कंपनी स्पेस एक्स ने वर्ष 2022 में कितने मिशन लॉन्च करने की घोषणा जनवरी 2022 में की? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, 52 यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। एलन मस्क के स्वामित्व वाली निजी रॉकेट कंपनी स्पेस एक्स ने वर्ष 2022 में बावन मिशन लॉन्च करने की घोषणा की। स्पेस एक्स ने वर्ष 2021 में 31 प्रक्षेपणों को सफलतापूर्वक पूरा किया। एलन मस्क के अनुसार अब तक चौदह सौ उनहत्तर स्टार लिंक उपग्रह सक्रिय हैं, जिसमें से दो सौ बहत्तर वर्तमान में परिचालन कक्षाओं में जा रहे हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर 52 होगा। क्वेश्चन नंबर 103 है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस देश के चिकित्सकों ने सुअर के हृदय को इंसान में प्रत्यारोपित कर जनवरी 2022 में नई उपलब्धि हासिल की है? तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा, अमेरिका। अमेरिका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 104 है, निम्नलिखित में से किस देश ने फरवरी 2022 में कोआला को लुप्तप्राय प्रजाति के रूप में घोषित किया है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया ने फरवरी 2022 में कोआला को लुप्तप्राय प्रजाति के रूप में घोषित किया है। कोआला ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में वृक्षों पर रहने वाली दुर्लभ प्रजाति का जानवर है। यह फास्कोलार्कटिडाए प्रजाति का अंतिम दुर्लभ जीव है। दोस्तों ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 105, भारत की पहली प्लास्टिक कचरा तटस्थ कंपनी फरवरी 2022 में कौन बनी? तो राइट आंसर यहाँ पे इस क्वेश्चन का हो जाएगा ऑप्शन बी डाबर, यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा।
आयुर्वेदिक उत्पाद निर्मित करने वाली घरेलू कंपनी डाबर फरवरी 2022 में भारत की पहली प्लास्टिक कचरा तटस्थ कंपनी बनी। कंपनी ने वित्त वर्ष 21-22 के दौरान लगभग फरवरी 2022 में भारत की पहली प्लास्टिक कचरा तटस्थ कंपनी बनी और कंपनी ने वित्त वर्ष 21-22 के दौरान लगभग सत्ताईस हज़ार metric ton post consumer plastic कचरे का संग्रह, प्रसंस्करण और पुनर्चक्रण कर यह उपलब्धि हासिल की है दोस्तों। तो ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ छः, निम्नलिखित में से किस स्थान पर नई राष्ट्रीय क्रिकेट अकादमी की आधारशिला 14 फरवरी 2022 को रखी गई है? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी बेंगलुरु, यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 107, निम्नलिखित में से किस देश की क्रिकेट टीम ने इंग्लैंड की टीम को 4 विकेट से हराकर अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप फरवरी 2022 में जीता? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पे भारत, इसका सही जवाब हो जाएगा। भारतीय क्रिकेट टीम ने इंग्लैंड क्रिकेट टीम को 4 विकेट से हराकर अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप खिताब जीता। भारत ने पांचवीं बार यह खिताब जीता है। फाइनल में इंग्लैंड की टीम ने चवालीस दशमलव पाँच ओवर में एक सौ नवासी रन बनाए, जबकि भारतीय टीम ने सैंतालीस दशमलव चार ओवर में एक सौ पंचानवे रन बनाए। तो ध्यान रखिएगा, player of the tournament Dewald Brevis हैं, player of the match Raj Bawa. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 108, इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल का मुख्य प्रायोजक जनवरी 2021 में कौन बना है? तो राइट आंसर यहाँ पे फर्स्ट हो जाएगा टाटा समूह, इसका सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर 109, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत का राष्ट्रपति किसी राज्य के राज्यपाल के कृत्यों हेतु उपबंध कर सकता है? तो दिए गए ऑप्शन में से आपको राइट आंसर का चयन करना है। तो अनुच्छेद 160 कुछ आकस्मिकताओं में राज्यपाल के कृत्यों का निर्वहन, अनुच्छेद एक सौ बासठ राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार, अनुच्छेद 165 राज्य का महाधिवक्ता, अनुच्छेद 310 संघ या राज्य की सेवा करने वाले व्यक्तियों की पदावधि। तो ऑप्शन ये, ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, अनुच्छेद 160। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 110 है, गोत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम हुआ था। तो आपको बताना है दोस्तों। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, गोत्र शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है, जबकि गोत्र प्रथा का उल्लेख अथर्ववेद में मिलता है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 111 है, न्याय दर्शन के प्रवर्तक थे। आपको बताना है न्याय दर्शन के प्रवर्तक कौन थे। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गौतम।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 112, आगरा नगर की स्थापना की थी, किसने की थी दोस्तों? तो आगरा नगर की स्थापना वर्ष 1504 में सुल्तान सिकंदर लोदी द्वारा की गई और सिकंदर लोदी ने आगरा में अपनी राजधानी बनाई। आगरा की स्थापना उसने राजस्थान के शासकों पर अपने अधिकार को सुरक्षित रखने तथा व्यापारिक मार्गों पर नियंत्रण स्थापित करने के उद्देश्य से की थी। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, सिकंदर लोदी ने। क्वेश्चन नंबर 113, तूतीय हिंद अमीर खुसरो का जन्म हुआ था, आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, पटियाली में हुआ था। पटियाली पश्चिम, पश्चिम उत्तर प्रदेश एटा में हुआ था दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 114, मुस्लिम लीग के निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में एम ए जिन्ना ने अपना 14 सूत्री प्रस्ताव रखा था? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, 1929 में, 28 मार्च 1929 को, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 115 है, सूची फर्स्ट तथा सूची सेकंड को सुमेलित कीजिए तथा सही उत्तर का चयन नीचे दिए गए कोड से कीजिए। सूची फर्स्ट में दर्रा दिया गया है, सूची सेकंड में राज्य दिए गए हैं। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, ए का टू, बी का थ्री, सी का फोर, डी का वन। तो बनिहाल जम्मू कश्मीर से हो जाएगा, बनिहाल। नाथुला सिक्किम से हो जाएगा, नीति उत्तराखंड, नीति उत्तराखंड से हो जाएगा और सिपकी जहाँ पे है हिमाचल प्रदेश से हो जाएगा दोस्तों, तो ध्यान रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 116, भारतीय मानक समय की यामोत्तर नहीं गुजरती, आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पे, महाराष्ट्र से नहीं गुजरती है। क्वेश्चन नंबर 117, बाघों का प्रमुख रिजर्व सरिस्का किस राज्य में अवस्थित है? महत्वपूर्ण प्रश्न है आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से। सरिस्का बाघ रिजर्व राजस्थान में स्थित है, Uttarakhand Corbett, Madhya Pradesh Pench tiger reserve है दोस्तों। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 118, येलो स्टोन नेशनल पार्क अवस्थित है। तो येलो स्टोन नेशनल पार्क कहाँ अवस्थित है दिए गए ऑप्शंस में से? तो येलो स्टोन नेशनल पार्क संयुक्त राज्य अमेरिका में है दोस्तों। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, यूएसए। क्वेश्चन नंबर 119, निम्नलिखित में से क्रियाशील ज्वालामुखी कौन से हैं? दिए गए ऑप्शंस में से आपको बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, दूसरा और चौथा, एटना और चौथा वेसुवियस।
क्रियाशील ज्वालामुखी के अंतर्गत आते हैं, तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित मृत ज्वालामुखी एकांकागुआ पेरू एंडीज पर्वतमाला में स्थित है। किलिमंजारो अफ्रीका का शांत ज्वालामुखी है और एटना इटली का सक्रिय और विसुवियस भूमध्य सागर का प्रसुप्त ज्वालामुखी है दोस्तों। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 120, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? दिए गए ऑप्शंस में से आपको बताना है। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ए तांबा एरिजोना। तांबा का उत्पादन क्षेत्र जो है एरिजोना से संबंधित है। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। यूएसए का एरिजोना क्षेत्र तांबा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 121, निम्नलिखित में से किसे नाभिकीय रिएक्टर में मंदक के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन बी भारी पानी, जिसको डी टू ओ के नाम से जाना जाता है, भारी जल डी टू ओ। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 122, आकाश नीला दिखाई देता है। तो आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, प्रकाश के प्रकीर्ण के कारण आकाश नीला दिखाई देता है। क्वेश्चन नंबर 123 है, भारत में केंद्र सरकार के बजट में राजस्व घाटे से ब्याज भुगतान घटाने पर प्राप्त होता है। तो क्या प्राप्त होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी प्राथमिक घाटा, यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 124 है दोस्तों, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किसका जनसंख्या घनत्व न्यूनतम है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश का जनसंख्या घनत्व न्यूनतम है दिए गए ऑप्शंस में से। नागालैंड का यदि हम जनसंख्या घनत्व की बात करें तो 119 है, सिक्किम का 86 है, मिजोरम का 52 है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 125, भारत में 10 की जनसंख्या वृद्धि दर न्यूनतम रही है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा वर्ष 2001 से 2011 के मध्य भारत में 10 की जनसंख्या वृद्धि दर न्यूनतम रही है। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 126, तमाशा संगीत नाटक का प्रसिद्ध लोक स्वरूप है। तो तमाशा महाराष्ट्र का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। इसके अलावा यहाँ लावनी, मौनी, लेजम, गौरीचा, गफा, ललिता, दहीकला, कोली, बोहदा, दोवाड़ा आदि लोक नृत्य भी महाराष्ट्र में प्रचलित हैं। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 127 है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसे स्वर्ण द्वारका नगर कहा जाता है?
तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा सैन फ्रांसिस्को को। सैन फ्रांसिस्को को स्वर्ण द्वार का नगर कहा जाता है क्योंकि गोल्डन गेट्स एक उत्तरी अमेरिकी जलसंधि है जो जो सैन फ्रांसिस्को घाटी को प्रशांत महासागर से जोड़ती है और गोल्डन गेट पुल एक मानव निर्मित रचना है जो सैन फ्रांसिस्को में है। तो क्वेश्चन नंबर अगला है 128, लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन है? महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष श्रीमती मीरा कुमार है। 3 जून 2009 को लोकसभा ने दलित नेता मीरा कुमार को सर्वसम्मति से सदन का अध्यक्ष चुनकर इतिहास रचा। वे लोकसभा की पहली महिला अध्यक्ष हैं। साथ ही लोकसभा अध्यक्ष बनने वाली वह पहली दलित महिला नेता हैं। सबसे पहले दलित नेता जीएमसी बालयोगी लोकसभा अध्यक्ष रह चुके हैं। ध्यान रखिएगा ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस, राख का टीला किस नवपाषाणिक स्थल से संबंधित है? तो आपको बताना है दोस्तों, दिए गए ऑप्शंस में से राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी संगन कल, कल्लू, यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। कर्नाटक में मैसूर के पास वेल्लारी जनपद में स्थित संगन कल्लू नामक नवपाषाणकालीन पुरास्थल से राख का टीला मिला है। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 130, दीवाने अमीर कोही नामक पृथक कृषि विभाग की स्थापना दिल्ली के किस सुल्तान ने की थी? तो मोहम्मद बिन तुगलक ने कृषि में विस्तार तथा विकास के लिए दीवाने अमीर कोही कृषि विभाग नामक विभाग की स्थापना की थी। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, मोहम्मद बिन तुगलक यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 131, निम्नलिखित में से कौन सी तिथि मुस्लिम लीग ने सीधी कार्यवाही दिवस हेतु सुनिश्चित की थी? तो राइट आंसर यहाँ पे दोस्तों बनेगा ऑप्शन डी 16 अगस्त 1946। 16 अगस्त 1946 को यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 132, चौरी चौरा किस जनपद में स्थित है? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा गोरखपुर। चौरी चौरा नामक स्थान गोरखपुर जनपद में स्थित है। यहीं पर 5 फरवरी उन्नीस सौ बाईस को असहयोग आंदोलन के समय यहाँ पे ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 133, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से। राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा option C Nagarjuna Sagar Godavari. Option C यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। भारत की महत्वपूर्ण बहुउद्देशीय परियोजनाएं हैं। दुलहस्ती परियोजना चिनाब नदी पर है जम्मू कश्मीर में। इंदिरा गांधी नहर सतलज एवं ब्यास नदी के संगम से पंजाब में। नागार्जुन सागर परियोजना कृष्णा नदी पर आंध्र प्रदेश में। उकाई परियोजना ताप्ती नदी पर गुजरात में। टाटा जल विद्युत परियोजना लोनवाला बलहान एवं शिवरता झील महाराष्ट्र में है। तो यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन सी जो है यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 134, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? इसमें भी आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा सुमेलित नहीं है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, सेमांग इंडोनेशिया, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। सेमांग इंडोनेशिया से संबंधित नहीं है, सेमांग जो है मलेशिया से संबंधित है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 135, रुधिर स्कंदन में कौन सा विटामिन प्रभावी होता है? महत्वपूर्ण प्रश्न है और बहुत ही इजी प्रश्न है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, विटामिन के। रुधिर स्कंदन में विटामिन के प्रभावी होता है। इसका रासायनिक नाम फिलोक्विनोन है। यह रक्त स्रावी स्रावरोधी विटामिन है जो यकृत में प्रोथ्रोम्बिन के निर्माण के लिए आवश्यक है। इसकी कमी से रक्त का थक्का, ब्लड क्लोथिंग नहीं होता है और बहुत अधिक रक्तस्राव होता है। यह हरी सब्जी, टमाटर, पनीर इत्यादि में पाया जाता है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 136, जनगणना 2011 के आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा, अरुणाचल प्रदेश। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का कुल जनसंख्या घनत्व तीन सौ बयासी है। अरुणाचल प्रदेश का जनसंख्या घनत्व सबसे कम 17, मेघालय का 132, सिक्किम का 86 और उत्तराखंड का जनसंख्या घनत्व एक सौ नवासी है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 137, जनगणना 2011 के आंकड़ों पर आधारित राज्यों में उनके बालकों के लिंग अनुपात आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा। दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन कीजिए। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। पहला, दूसरा, चौथा और तीसरा। पहला, दूसरा, चौथा और तीसरा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार सबसे अधिक बालकों का लिंगानुपात अरुणाचल प्रदेश 1000 में 972, मिजोरम 1000 में 970, मेघालय 1000 में 970, पंजाब 1000 में 846 और हरियाणा में 1000 में 834 है। ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 138, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या विश्व की जनसंख्या की कितने प्रतिशत है? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए सत्रह दशमलव तीन एक प्रतिशत। विश्व के कुल भूभाग का केवल दो दशमलव चार प्रतिशत भूभाग भारत के पास है, जबकि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या विश्व की कुल जनसंख्या का सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा।
एक सौ उनतालीस क्वेश्चन नंबर, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जनपद आपको बताना है, महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जनपद लखीमपुर खीरी है और इसका क्षेत्रफल 7680 वर्ग किलोमीटर है। सोनभद्र जनपद का क्षेत्र 6788 वर्ग किलोमीटर है। वाराणसी जनपद का क्षेत्रफल 1535 वर्ग किलोमीटर है तथा बहराइच जनपद का क्षेत्रफल 4420 वर्ग किलोमीटर है। और उत्तर प्रदेश राज्य का क्षेत्रफल 2,40,928 वर्ग किलोमीटर है। भारत के कुल क्षेत्रफल का सात दशमलव तीन तीन प्रतिशत व देश में पांचवां स्थान है। तो ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 140, निम्नलिखित में से किसने चार अश्वमेध यज्ञ किए थे? तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा, प्रवर सेन ने किए थे। क्वेश्चन नंबर 141 है, सुमेलित कीजिए, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दिया गया है। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी, ए का थर्ड, बी का फोर, सी का वन और डी का टू। गोविंद सा, साहब का जो संबंध हो जाएगा अंबेडकर नगर से। कैलाश मेला, कैलाश मेला का संबंध आगरा से हो जाएगा, आगरा से कैलाश मेला। सैयद सालार जो है इसका संबंध बहराइच से हो जाएगा और शाकुंभरी देवी जो है इसका सहारनपुर से मिलान हो जाएगा दोस्तों, तो ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 142, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या के घटते क्रम में जिलों की व्यवस्थित कर सही कोट चुनिए। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, पहला, तीसरा, दूसरा, चौथा, यहाँ पे सही हो जाएगा। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या के घटते क्रम में जिलों का क्रम इस प्रकार होगा दोस्तों। इलाहाबाद पहला हो जाएगा, मुरादाबाद थर्ड नंबर पे आएगा और गाजियाबाद दूसरे नंबर पे, लखनऊ चौथे नंबर पे। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 143, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले में साक्षरता उच्चतम है? तो वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर की साक्षरता उच्चतम, उच्चतम रही है। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, गौतम बुद्ध नगर। क्वेश्चन नंबर 144 दोस्तों, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के संदर्भ में निम्न में से क्या सही नहीं है, आपको बताना है दोस्तों। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, इसकी दस की वृद्धि दर 17.7% है। क्वेश्चन नंबर 145, प्रदेश की जनसंख्या में सर्वाधिक दस की वृद्धि देखी गई है। तो राइट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश की जनसंख्या में सर्वाधिक दस की वृद्धि दर वर्ष 1991 से 2001 में देखी गई है। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर एक सौ छियालीस, ब्लूटूथ की खोज किसने की थी? तो आपको बताना है दोस्तों। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ब्लूटूथ की खोज एरिक्सन ने की थी। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस, मुख्य मेमोरी दो प्रकार की होती है। तो रोम और रैम मुख्य मेमोरी के दो प्रकार हैं। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, रोम और रैम। क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तालीस, चेंज केस कमांड किस मेनू में दिखाई देती है? आपको बताना है। तो change case command format menu में दिखाई देती है। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, फॉर्मेट। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास है दोस्तों, सॉफ्टवेयर जो डब्ल्यू डब्ल्यू पर वेब पेज व्यू करने के लिए प्रयोग होता है। तो वेब ब्राउज़र डब्ल्यू डब्ल्यू पर वेब पेज व्यू करने के लिए प्रयोग होता है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, वेब ब्राउज़र। अंतिम क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ पचास, कंप्यूटर की कौन सी विशेष पीढ़ी कृत्रिम बुद्धिमत्ता से जुड़ी है? तो कंप्यूटर की पांचवी पीढ़ी कृत्रिम बुद्धिमत्ता से संबंधित है। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों ये रहे आपके पचास सामान्य जानकारी के क्वेश्चंस। दोस्तों यदि आपको क्लास पसंद आती है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें दोस्तों। दोस्तों आज की इस क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।